वीवीपैट पर सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई हुई। सुप्रीम कोर्ट में गुरुवार को वीवीपैट से जुड़े मामले में सुनवाई हुई। इस दौरान कोर्ट ने चुनाव आयोग से कहा कि चुनावी प्रक्रिया में शुचिता होनी चाहिए। कोर्ट ने चुनाव आयोग से स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव सुनिश्चित करने के लिए अपनाए गए कदमों के बारे में विस्तार से बताने को कहा। न्यायमूर्ति संजीव खन्ना और जस्टिस दीपांकर दत्ता की पीठ ने कहा कि यह एक चुनावी प्रक्रिया है, इसमें पवित्रता होनी चाहिए। किसी को भी यह आशंका नहीं होनी चाहिए कि जो कुछ संभावनाएँ बनती हैं, वह नहीं किया जा रहा है। इससे पहले सुप्रीम कोर्ट ने मंगलवार को इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन की आलोचना करने वालों की निंदा की थी। कोर्ट ने कहा था कि देश में चुनाव कराना एक बड़ी चुनौती है, ऐसे में हमें सिस्टम को पीछे की तरफ नहीं ले जाना चाहिए। सुप्रीम कोर्ट ने अपनी टिप्पणी में उस समय का भी जिक्र किया जब बैलेट पेपर से चुनाव होते थे और मतपेटियाँ लूट ली जाती थी। सुप्रीम कोर्ट ने एनजीओ एडीआर द्वारा दायर याचिका पर सुनवाई करते हुए ये टिप्पणी की थी। दरअसल याचिका में मांग की गई थी कि ईवीएम में डाले जाने वाले वोट का सौ फीसदी वीवीपैट मशीन के साथ क्रॉस वेरिफिकेशन कराया जाए, ताकि मतदाता को पता चल सके कि उसने सही वोट दिया है। गूगल ने की कर्मचारियों की कॉस्ट कटिंग। बड़ी बड़ी आईटी कंपनियाँ इन दिनों संभावित मंदी से जूझ रही हैं। लागत में कमी करने के लिए ये कंपनियाँ कर्मचारियों पर छंटनी की तलवार चला रही हैं। इस बीच गूगल से भी ऐसी ही खबर सामने आई है। एक बार फिर अल्फाबेट के स्वामित्व वाली गूगल अपने कर्मचारियों को कंपनी से बाहर का रास्ता दिखा रही है। गूगल ने बड़े स्तर पर कर्मचारियों को नौकरी से निकाल दिया है। कंपनी के एक प्रवक्ता ने बुधवार को बताया कि कॉस्ट कटिंग यानी लागत में कमी लाने के लिए कर्मचारियों की संख्या में कटौती की जा रही है। उन्होंने कहा कि छंटनी पूरी कंपनी में नहीं की जा रही है, इसलिए इससे प्रभावित कर्मचारी अन्य किसी भूमिका के लिए आवेदन कर सकेंगे। हालाँकि प्रवक्ता ने छंटनी से प्रभावित होने वाले कर्मचारियों की संख्या और इसमें शामिल टीमों के बारे में कोई जानकारी नहीं दी। छंटनी से प्रभावित कुछ लोगों को कंपनी भारत, शिकागो, अटलांटा और डबलिन समेत उन जगहों पर भेजेगी जहां वह निवेश कर रही है। गौरतलब है, इस साल टेक और मीडिया जगत में कई नौकरियों में कटौती के बाद गूगल में भी यह छंटनी हो रही है, जिससे यह आशंका बढ़ गई है कि छंटनी जारी रह सकती है। साफ है कि कंपनियाँ आर्थिक अनिश्चितता से जूझ रही हैं। ड्रग्स फैक्ट्री पर छापा, विदेशी नागरिक गिरफ्तार। ग्रेटर नोएडा के दादरी में पुलिस ने ड्रग्स फैक्ट्री पकड़ी है। पुलिस ने चार विदेशी नागरिक गिरफ्तार किए हैं। इसी के साथ करोड़ों रुपए की ड्रग्स भी बरामद की गई है। पकड़ी गई ड्रग्स की कीमत 200 करोड़ रुपए आकलन किया जा रहा है। बताया जा रहा है कि यहां से विदेश में सप्लाई भी की जाती थी। थाना दादरी और इकोटेक प्रथम पुलिस में संयुक्त कार्रवाई की है। प्रदेश में चल रहे मादक पदार्थ प्रहार अधिनियम के तहत यह कार्रवाई की गई है। पकड़े गए चारों विदेशी नागरिक नाइजीरिया के हैं। एक के पास वीजा है जो कुछ दिन पहले आया था।
बाकी तीन के पास वीज़ा नहीं है। पकड़ी गई ड्रग्स एमडीएमए है। 25 किलो की मात्रा बताई जा रही है। इससे पहले दो बार ड्रग्स की बड़ी खेप इसी क्षेत्र में पकड़ी जा चुकी है। एक में 140 किलो ड्रग्स पकड़ी थी, दूसरे मामले में करीब 36 किलो ड्रग्स पकड़ी गई थी। यह लोग नाइजीरिया के साथ साथ स्थानीय स्तर पर भी ड्रग्स की सप्लाई करते हैं। गुरुग्राम, दिल्ली एनसीआर, नोएडा आदि में होने वाली रेव पार्टियों में भी यह लोग ड्रग्स की सप्लाई करते हैं। केंद्र ने कोर्ट में मनमोहन सिंह की तारीफ की। केंद्र सरकार ने मंगलवार को सुप्रीम कोर्ट में पूर्व पीएम नरसिम्हा राव और उनके तत्कालीन वित्त मंत्री मनमोहन सिंह की तारीफ की। उसने सन उन्नीस सौ इक्यानवे में आर्थिक उदारीकरण की शुरुआत करने के लिए राव और सिंह की सराहना की। अदालत में सरकार ने कहा कि इस कदम से प्रभावी रूप लाइसेंस राज का युग समाप्त हो गया। सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता ने मुख्य न्यायाधीश डीवाई चंद्रचूड़ की अध्यक्षता वाली नौ न्यायाधीशों की पीठ को सूचित किया कि राव और सिंह द्वारा पेश किए गए आर्थिक सुधारों ने कंपनी कानून और व्यापार व्यवहार अधिनियम एमआरटीपी सहित कई कानूनों को उदार बनाया है। हालाँकि उन्होंने इस बात पर भी प्रकाश डाला कि अगले तीन दशकों में बाद की सरकारों ने उद्योग अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन में संशोधन की आवश्यकता नहीं समझी। दरअसल तुषार मेहता पीठ के एक सवाल का जवाब दे रहे थे। पीठ ने आईडीआरए उन्नीस सौ इक्यावन की आलोचना करते हुए इसे पुरातनपंथी और लाइसेंस राज युग बताया। इस पर मेहता ने जोर देकर कहा कि आर्थिक सुधारों के जरिए लाई गई बदलाव की बयार के बावजूद आईडीआरए अछूता रहा, जिससे केंद्र का विभिन्न उद्योगों पर नियंत्रण बरकरार रहा। सलमान खान के घर के बाहर हुई गोलीबारी की घटना के बाद पुलिस की कार्रवाई लगातार जारी है। दो आरोपियों की गिरफ्तारी के बाद अब एक और शख्स को हिरासत में लिया गया है। इस मामले में बुधवार रात को एक संदिग्ध को पुलिस ने पकड़ा है। पुलिस सूत्रों के मुताबिक इस व्यक्ति ने लॉरेंस बिश्नोई गिरोह और शूटरों के बीच संपर्क का काम किया था। रविवार की सुबह मोटरसाइकिल पर सवार दो लोगों ने मुंबई के बांद्रा में गैलेक्सी अपार्टमेंट के बाहर पांच राउंड फायरिंग की और मौके से फरार हो गए थे। इसके बाद पुलिस ने लगातार छापेमारी कर दोनों को गुजरात के कच्छ से गिरफ्तार कर लिया था। पुलिस के मुताबिक दो संदिग्धों में से एक सागर कुमार पलक को घटना से कुछ घंटे पहले कथित तौर पर एक बंदूक मुहैया कराई गई थी, जो 13 अप्रैल की रात को बांद्रा इलाके से ली गई थी। हालाँकि हथियार की आपूर्ति करने वाले व्यक्ति की पहचान अब तक सामने नहीं आई है। दोनों आरोपी बिहार के पश्चिम चंपारण के रहने वाले हैं। इन दोनों को गुजरात के कच्छ जिले के एक मंदिर परिसर से गिरफ्तार किया गया था।
बृजभूषण शरण सिंह की अर्जी पर फैसला सुरक्षित। डब्ल्यूएफआई के पूर्व अध्यक्ष और भाजपा सांसद बृजभूषण शरण सिंह यौन उत्पीड़न मामले की सुनवाई के लिए दिल्ली के राउज एवेन्यू कोर्ट पहुँचे। बृज शरण सिंह ने यौन उत्पीड़न मामले में आगे की जाँच की मांग करते हुए एक आवेदन दायर किया। राउज एवेन्यू कोर्ट ने बृजभूषण शरण सिंह की अर्जी पर 26 अप्रैल के लिए फैसला सुरक्षित रख लिया है। गौरतलब है कि विश्व चैंपियनशिप पदक विजेता विनेश फोगाट देश और दो अन्य पहलवानों ने डब्ल्यूएफआई के पूर्व अध्यक्ष बृजभूषण शरण सिंह के खिलाफ महिला पहलवानों ने यौन उत्पीड़न का आरोप लगाया था और उनके खिलाफ प्रदर्शन किया था। वहीं दिल्ली पुलिस ने बृजभूषण के खिलाफ मामला दर्ज किया था, लेकिन जुलाई में स्थानीय अदालत से बृजभूषण को जमानत मिल गई। बता दें कि जनवरी 2023 में पहलवानों का विरोध प्रदर्शन शुरू हुआ था। 18 जनवरी को पहलवानों ने जंतर मंतर पर विरोध प्रदर्शन शुरू किया था, जिसे विपक्ष के कई नेताओं का समर्थन मिला था। बृजभूषण शरण सिंह पर यौन शोषण और धमकी का आरोप लगाकर प्रदर्शन किया गया। उनके इस्तीफे और महासंघ को भंग करने की मांग पहलवान कर रहे थे। अमेरिका में भारतीय नागरिक की मौत। अवैध तरीके से अमेरिका आने वाले भारतीय नागरिक की अटलांटा में मौत हो गई। संघीय अधिकारियों ने बताया कि मृतक को भारत प्रत्यर्पित किया जाना था। मृतक की पहचान सत्तावन वर्षीय जसपाल सिंह के तौर पर की गई है। अमेरिकी प्रवासन एवं सीमा शुल्क प्रवर्तन विभाग के अनुसार न्यूयॉर्क में भारतीय वाणिज्य दूतावास को जसपाल सिंह की मौत के बारे में जानकारी दे दी गई है। इसके साथ ही मृतक के परिजनों को भी सूचित कर दिया गया है। आईसीई ने बताया कि जसपाल सिंह की मौत 15 अप्रैल को अटलांटा के एक अस्पताल हुई थी। मृतक जसपाल सिंह 25 अक्टूबर उन्नीस सौ बानवे में पहली बार कानूनी तरीके से अमेरिका में प्रवेश किया था। 21 जनवरी उन्नीस सौ अट्ठानवे को एक आव्रजन न्यायाधीश ने सिंह को अमेरिका से जाने का आदेश दिया, जिसके बाद वे भारत लौट आए थे। जसपाल सिंह ने 29 जून 2003 में अवैध तरीके से अमेरिका में प्रवेश करने की कोशिश की थी, लेकिन अधिकारियों ने उन्हें अमेरिका मैक्सिको की सीमा पर ही पकड़ लिया था। उन्हें अमेरिका में अवैध तरीके से प्रवेश करने के आरोप में गिरफ्तार किया गया था। गिरफ्तारी के बाद उन्हें अटलांटा के प्रवर्तन और निष्कासन संचालन को सौंप दिया गया था। उन्हें अटलांटा के एक हिरासत केंद्र में रखा गया था। चुनाव के मद्देनजर ट्रेनों में बधाई सुविधाएँ। देश में लोकसभा चुनाव 2024 के मतदान की शुरुआत कल से होने जा रही है। पहले चरण का मतदान कल यानी 19 अप्रैल को होगा, जबकि जबकि सातवें और आखिरी चरण का मतदान 1 जून को होगा। डेढ़ माह तक देश में चुनाव के साथ ही गर्मियों की छुट्टियाँ भी पड़ने वाली है। ऐसे में भारतीय रेलवे ने लाखों लोगों को उनके गंतव्य स्थल तक पहुँचाने के लिए योजना तैयार की है। रेलवे से मिली जानकारी के अनुसार अगले डेढ़ माह में लगभग एक सौ पचासी विशेष ट्रेनों के माध्यम से 2600 फेरे लगाए जाएँगे। चुनावी राज्यों में मतदान की तारीखों को ध्यान।
में रखते हुए विशेष ट्रेनें भी शुरू की जाएगी। रेलवे को उम्मीद है कि इन ट्रेनों में 50 लाख यात्री सफर कर सकेंगे। इसमें सबसे खास बात यह है कि उत्तर प्रदेश, बिहार के लिए रेलवे स्पेशल ट्रेन चलाएगा। दरअसल हर साल गर्मियों में ट्रेनों में यात्रियों का सीट मिलने से दिक्कत आती है। खासतौर पर बिहार, यूपी, महाराष्ट्र और झारखंड जाने वाले यात्रियों को बहुत परेशानी झेलनी पड़ती है। इस बार गर्मी की छुट्टियों के साथ ही देश में लोकसभा चुनाव हो रहे हैं। ऐसे में वोटिंग के लिए घर जाने वाले यात्रियों की संख्या भी लाखों में रहने का अनुमान है।